सनावद से 35 किलो मिटर दूर पिकव वाहन के पलटने पर उसमें सवार 37 लोग घायल हो गए और एक महिला की मौत हो गई सिविल अस्पताल सनावद में आये घायलो के परिजनों ने बताया कि पुनासा तहसिल के ग्राम दयानत पूर में जगदिश यादों ने पिकव वाहन से अपने रिष्टेदारों को खरगों जिले के ग्राम टेमा बहरामपूर अपने जीजा के घर हो रही शादी में मामेरा लेकर जा रहे थे पिकव वाहन में लगभग 45 सवारी सवार थी ग्राम रोडिया के पांस सामने से आ रही कार की टककर से पिकव वाहन पलड गया वाहन में सवार लगभग 37 महिलाए घायल हो गई अस्पताल प्रभारी डॉक्टर हंसा पाटिदार ने बताया कि 47 घायलों में से एक घायल का इलाज के दोरान जोती जोती पती श्री राम 35 वर्ष मोत हो गई शेश लगभग 17 महिलाओं को हाथ पेर में लगने हड़ी तूटने के कारण इंदोर खरगोन रेफर किया गया सनावत से प्रभु दोगाया की रिपूर्ट सुनिल भिया क्या हुआ था घटना क्रावी घटना में ध्यानतपुरों से जा रहे थे हैं टेमा गाड़ी पल्ती खा गई हूं कहां पर राप यह अंबा और रोड़या के विच में कितनी महिला है सामिलती इसमें 40 से 45 कितनी घायल हुई इसके अंदर पूरी घायल है कम से कम महिला गाहल है चार महिला एकस्पायर हुई है क्या नाम एनका इनका नाम है जोती पती सिरी राम जैनत पुरल यह यहां पर लेकर आयाए थे तो बेड़ीं भी लेकर गयों आप इनको बेड़ा के दिखा तुन को इहां लेकर आ है सबी रेफयर गर दिया सबीध रेपर किया और बेड हो में आधे बेड हो में और आधे बैड हो में लेके गए थे तो आधे जंम यहां लेकर आया हो श्रदत हो ख्वाइस पीप पन्टी के आने लगभग 50 लोग यहां पर आये थे, उसमें से 37 गायल थे और 17 गंभी गायल थे उसमें तो अलावा और गंभीर घायल थे, आपको किसी का हाथ टूटाय किसी का पेट टूटाय किसी को सिर में चोटें कोण कॉन-कॉन दक्त अब कर दो सईोग किया है आपीशेख मकाती दक्तर भीएश चौवान, डक्तर अमर सिं चॉना सर, और मैं खुस रहे हैं ठीक मैं, थेंक यू